हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो NEET 2021 स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रहने वाली है। जो भी स्टूडेंट्स NEET 2021 की counselling का वेट कर रहे हैं। तो गाइज, आपने अब तक अपनी आंसर सीट जो O M R answer sheet release की है एन टी के थ्रू, तो वो आपने अब तक देख ली होगी। अगर नहीं देखी है तो पहले वो देख लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो स्टूडेंट्स थे उनके आ, उनने ये बोला था कि जो हमारी ओ एम आर सीट थी उसमें काफ़ी ज़्यादा आंसर हमारे सही थे, लेकिन जो nta ने रिलीज़ किया है रिज़ल्ट उसमें हमारे उतना स्कोर नहीं बन रहा है। तो गैस फाइनली जो आपकी स्कैंड ओ एम आर सीट थी वही रिलीज़ कर दी गई है। तो जिन भी स्टूडेंट्स को डाउट था वो अपना डाउट क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका कमेंट आता है कि अलग-अलग स्टेट्स की cut off डालिएगा। तो यूपी स्टेट के स्टूडेंट्स का काफ़ी ज़्यादा कमेंट बॉक्स में कमेंट आए हैं कि यूपी स्टेट की cut off क्या रहेगी। तो गाइज, आज मैं इस वीडियो के अंदर uttar pradesh स्टेट के अंदर जितने भी कॉलेजेस हैं उनकी कैटेगरी वाइज NEET 2021 की जो cut off है counselling के अंदर वो क्या रहने वाली है, पूरा आज मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ। किस रैंक पर आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा, किस counselling में आपको पार्टिसिपेट करना चाहिए, ठीक है, कौन सा कॉलेज आपको टारगेट करना चाहिए, कितने मार्क्स पर, कितने रैंक पर। तो गाइज पूरी इन्फॉर्मेशन uttar pradesh स्टेट के स्टूडेंट के लिए रहेगी। और जो All India Quota से अप्लाई करते हैं उनके लिए भी ये इम्पोर्टेंट रहेगा, क्योंकि All India Quota के थ्रू कुछ बेस्ट कॉलेजेस है यूपी के अंदर, तो उनकी cut off उनको पता चल जाएगा, ठीक है गाइस। तो इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे और सभी स्टेट्स की अलग-अलग वीडियो भी आपको मिलेगी, ठीक है। वैसे मैं ऑलरेडी कंबाइंड वीडियो डाल चुकी हूँ कुछ स्टेट्स की, आप देख सकते हैं। अदरवाइज अलग-अलग स्टेट की भी, जैसे काफ़ी सारे जो क्वेश्चंस थे स्टूडेंट्स के वो यही थे कि हमारे इस स्टेट की वीडियो डालिएगा। तो गाइज अलग-अलग स्टेट्स की भी अलग-अलग वीडियो होगी। अब हम चलते हैं यूपी स्टेट के जितने भी कॉलेजेस हैं उनकी जो cut off है 2020 के अंदर कितनी गई थी और 2021 के अंदर कितनी जाने वाली है। तो देखिए गाइज, तो गाइज़ यहाँ पर मैंने यूपी स्टेट उठाया है। यूपी स्टेट के जो कॉलेजेस है यहाँ पर आप कैटेगरीज देख, देख सकते हैं, unreserved category, BC, economically weaker section, SC और एसटी, ठीक है। यहाँ पर आपको रैंक मिलेगा, यहाँ पर स्कोर मिलेगा, मिलेगा कि कितने स्कोर पर आ, कितना रैंक स्टूडेंट का आया हुआ है और लास्ट जो क्लोजिंग रैंक रहा है इन पर्टिकुलर कॉलेजेस के अंदर ये रहा है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं autonomous state medical college and associated teaching hospital जो कि बहराइच के अंदर है। गाइज इसके अंदर जो जनरल कैटेगरी का लास्ट रैंक रहा है वो रहा है पंद्रह हज़ार चार सौ पचास और आपका रहा है बीसी का रहा है सोलह हज़ार नौ सौ नब्बे, ई डब्ल्यू का रहा है, ई डब्ल्यू एस का सोलह हज़ार नौ सौ उनासी, एस सी का रहा है एक लाख चौबीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ एंड एस टी का रहा है तीन लाख पिचासी हज़ार सात सौ सत्ताईस। तो गाइज़ आप एस टी के अंदर देख सकते हैं काफ़ी कम मार्क्स पर भी स्टूडेंट का एडमिशन हुआ है, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट कॉलेज के ऊपर, ऑटोनोमस स्टेट मेडिकल कॉलेज, जो कि कहाँ है, अयोध्या के अंदर है। तो गाइज़ इसके अंदर जनरल का जो माना गया है बारह हज़ार छः सौ बत्तीस, ओबीसी का माना गया है तेरह हज़ार नौ सौ छियासी। इस रैंक तक के स्टूडेंट का यहाँ पर एडमिशन पॉसिबल है, इससे ज़्यादा रैंक के स्टूडेंट का पॉसिबल नहीं है, ठीक है। हाँ, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का माना गया है तेरह हज़ार सात सौ पिचहत्तर, एस सी के लिए एक लाख सोलह हज़ार एक सौ चौवन एंड एस टी के लिए गाइस तीन लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ सतहत्तर रैंक तक इस कॉलेज में एडमिशन हो सकता है। नेक्स्ट है ऑटोनोमस स्टेट मेडिकल कॉलेज, जो कि कहाँ है, बस्ती के अंदर है, जिसमें अनरिजर्व की कट ऑफ मानी गई है चौदह हज़ार नौ सौ उनचास, ओबीसी की सोलह हज़ार आठ सौ छियालीस रैंक तक इस कॉलेज में एडमिशन हो सकता है 2021 के अंदर। और ई डब्ल्यू एस में सोलह हज़ार तीन सौ सतहत्तर एंड एस सी के अंदर एक लाख बाईस हज़ार नौ सौ चौबीस एंड एस टी के अंदर तीन लाख पचास हज़ार छः सौ तिहत्तर रैंक तक के स्टूडेंट को ये कॉलेज इजीली मिल जाएगा। नेक्स्ट है guys autonomous state medical college, जो कि कहाँ है, फिरोजाबाद के अंदर है। इसमें जनरल की expected cut off जो है वो मानी गई है चौदह हज़ार एक, बी सी की सोलह हज़ार छः एंड गाइज एस सी की एक लाख सोलह हज़ार दो सौ छब्बीस एंड एस टी की तीन लाख छियानवे हज़ार बत्तीस, यहाँ तक रैंक के स्टूडेंट का एडमिशन हो जाएगा इजीली। नेक्स्ट है बाबा राघव दास मेडिकल कॉलेज, जो कि कहाँ है, गोरखपुर के अंदर है। गाइज 2020 और 2021 के जो स्कोर और रैंक है ऑलमोस्ट इक्वल है, तो आपको 2020 का डेटा उठाकर देखना है, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो अपने अपने कॉलेजेस देखने हैं कि उन कॉलेजेस के अंदर किस कैटेगरी के अंदर कितनी कट ऑफ गई थी, उसी के अकॉर्डिंग आपको counselling के अंदर पार्टिसिपेट करना है। बार बार मैं आपको ये चीज़ क्लियर कर रही हूँ। नेक्स्ट कॉलेज है गोरखपुर के अंदर बाबा राघव दास मेडिकल कॉलेज, जिसमें जनरल की expected cut off जो मानी गई है रैंक में नौ हज़ार दो सौ छियानवे और ओबीसी की ग्यारह हज़ार तीन सौ दस एंड एससी की तिरासी हज़ार एक एंड एसटी की दो लाख चौंतीस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस रैंक तक के स्टूडेंट को ये कॉलेज मिल सकता है।
नेक्स्ट है guys doctor Ram Manohar Lohia institute of medical sciences Lucknow, ठीक है, काफ़ी अच्छा कॉलेज है, जिसमें जनरल की एक्सपेक्टेड जो रैंक मानी गई है चार हज़ार पचानवे, ओबीसी की छः हज़ार चार, एससी की छप्पन हज़ार आठ सौ पैंसठ एंड गाइज एसटी की एक लाख इक्यावन हज़ार नौ सौ सात रैंक तक के स्टूडेंट को ये कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट है गवर्नमेंट एलोपैथिक मेडिकल कॉलेज, जो कि कहाँ है, बांडा के अंदर है, जिसमें जनरल की कट ऑफ मानी गई है चौदह हज़ार सात सौ छत्तीस, ओबीसी की पंद्रह हज़ार छः सौ उन्नीस, एससी की एक लाख उनहत्तर हज़ार सोलह हज़ार नौ सौ उनासी एंड एसटी की मानी गई है तीन लाख पचपन हज़ार एक सौ उनचास। यहाँ तक के रैंक के स्टूडेंट को ये कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट कॉलेज है गाइस नोएडा के अंदर government institute of medical sciences greater Noida, जिसमें जनरल की कट ऑफ मानी गई है आठ हज़ार तीन सौ सत्तावन रैंक, ओबीसी ग्यारह हज़ार तीन सौ अट्ठारह, एससी की आपकी मानी गई है सतहत्तर हज़ार दो सौ अठहत्तर एंड एसटी की एक लाख उनासी हज़ार चार सौ तैंतालीस रैंक तक के स्टूडेंट को ये कॉलेज इजीली अलॉट हो जाएगा। नेक्स्ट है guys government medical college and super facility hospital, जो कि कहाँ है, आजमगढ़ के अंदर है, जिसमें जनरल की एक्सपेक्टेड कट ऑफ मानी गई है तेरह हज़ार अट्ठावन, ओबीसी की मानी गई है चौदह हज़ार चार सौ तिरानवे, एससी की एक लाख सात हज़ार पिचासी एंड एसटी की तीन लाख बयालीस हज़ार नौ सौ चौवन रैंक तक के स्टूडेंट को ये कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट है गाइस बदायूं के अंदर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, जिसमें जनरल की एक्सपेक्टेड कट ऑफ मानी गई है तेरह हज़ार नौ सौ तिरसठ, ओबीसी सोलह हज़ार अस्सी, एससी एक लाख बारह हज़ार चार सौ अड़तालीस एंड एसटी तीन लाख पचानवे हज़ार छः सौ छियासी। देखिए गाइज एसटी कैटेगरी के अंदर कितने कम मार्क्स पर भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है जलायु के अंदर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, जिसमें जनरल की एक्सपेक्टेड कट ऑफ मानी गई है बारह हज़ार तीन सौ तिरानवे, ओबीसी पंद्रह हज़ार सत्तावन, एससी की एक लाख सत्रह हज़ार एक सौ इक्यावन एंड एसटी की तीन लाख इक्यानवे हज़ार चार सौ उनहत्तर रैंक तक के स्टूडेंट को ये कॉलेज इजीली अलॉट हो जाएगा। नेक्स्ट है गाइस गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, जो कि कन्नौज के अंदर है, इसमें जनरल की एक्सपेक्टेड कट ऑफ मानी गई है ग्यारह हज़ार एक सौ सत्तासी, ओबीसी की तेरह हज़ार चार, एससी की सत्तानवे हज़ार सात सौ एंड एसटी की तीन लाख सोलह हज़ार उनतीस रैंक तक के स्टूडेंट को ये कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट है guys King George medical university Lucknow, काफ़ी अच्छा कॉलेज है ये यूपी का, ठीक है, जिसमें मोस्टली All India Quota के स्टूडेंट्स जाते हैं। तो इसमें जो जनरल की कट ऑफ मानी गई है दो हज़ार पाँच सौ अड़सठ, ओबीसी की चार हज़ार पचास, एससी की तैंतालीस हज़ार तीन सौ चौंसठ एंड एसटी की भी तैंतालीस हज़ार तीन सौ चौंसठ। यहाँ तक के रैंक के स्टूडेंट को ये कॉलेज इजीली अलॉट हो जाएगा। नेक्स्ट है guys Lala Lajpat Rai memorial medical college, जो कि कहाँ है, मेरठ के अंदर है। तो इसमें जनरल की expected cut off मानी गई है सात हज़ार आठ सौ बानवे, ओबीसी की नौ हज़ार चार सौ अठहत्तर, एससी की सत्तर हज़ार चार सौ बानवे एंड एसटी की बी दो लाख पाँच हज़ार पाँच सौ तेईस रैंक तक मानी गई है। नेक्स्ट है महामाया राजकीय एलोपैथिक मेडिकल कॉलेज, जो कि कहाँ है, अंबेडकर नगर के अंदर है, जिसमें जनरल की कट ऑफ मानी गई है ग्यारह हज़ार सात सौ उनसठ, ओबीसी तेरह हज़ार पाँच सौ चौबीस, एससी एक लाख नौ हज़ार तीन सौ अट्ठासी एंड एसटी तीन लाख तीस हज़ार नौ सौ पंद्रह। यहाँ तक के रैंक के स्टूडेंट को ये कॉलेजेस इजीली अलॉट हो जाएंगे। गाइस ये मैंने लिए है यूपी स्टेट के जो कुछ कॉलेजेस है जिनकी कट ऑफ हाई जाती है, ठीक है। फिर भी यदि गाइस आपको कोई डाउट होता है या कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। किसी और स्टेट का अगर आपको चाहिए तो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वहाँ आपको उससे रिलेटेड वीडियो आपको ज़रूर अपलोड मिलेगी, ठीक है guys. Okay, thank you guys.